नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज के इस एपिसोड में डिस्कस करने वाले हैं tata motors स्टॉक के बारे में। इस स्टॉक को लेकर के इसके ट्रेंड को मैं आपको बताऊं, इससे पहले मैं आपके व्यूज जानना चाहूंगा कि आप इस स्टॉक में बुलिश हैं या फिर आप इस स्टॉक में बियरिश हैं, या फिर आप ये बताएं कि आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं, 920, 860 के लेवल्स एक्सपेक्ट कर रहे हैं या फिर ऊपर 1180 और 1250 के लेवल्स एक्सपेक्ट कर रहे हैं। आपके क्या व्यूज हैं वो बिना मेरे व्यूज को आप समझे चाहें तो शेयर कमेंट बॉक्स के माध्यम से कर सकते हैं। रिसेंट में एक बड़ा नंबर रहा था कंपनी के सेल्स का डाटा। अब मुझे जो लग रहा है इसमें 1015 एंड 1035 ये जोन काफी कंसोलिडेट जोन है। एक बार इस जोन के ब्रेकआउट चाहिए एक बड़े अप ट्रेंड के लिए, और नीचे 984 को जब तक ब्रेकडाउन नहीं करता है तब तक बड़े डाउन मूव भी एक्सपेक्ट नहीं किया जा सकता है। पहले तो इसके सेल्स के नंबर्स को देखेंगे। कंपनी के जो बड़े अपडेट्स रहे वो आपको दिख रहा है, 4 अप्रैल का दिख रहा है। और इस पीडीएफ को अगर आप ओके करेंगे तो यहाँ इसके व्हीकल के सेल्स को लेकर के नंबर आते दिखेगा। Zest, Bolt, Tigor, Nexon, Punch, Safari, Hexa, Magic, AC और ये जो भी व्हीकल है उसके क्या नंबर्स रहे कंपैरेटिवली ईयर ऑन ईयर और एक्सपोर्ट्स के क्या नंबर्स रहे, ये सभी कंपनी ने डिक्लेयर करे। इसको मैं थोड़ा सिंपली यहाँ दिखाऊं। पहले तो यहाँ देखेंगे तो टोटल जो कंपनी के डोमेस्टिक सेल्स रहे थे, यहाँ देखेंगे जो डोमेस्टिक नंबर रहा था वो 2% अप रहा था। 89351 यूनिट के कंपैरेटिवली 90822 यूनिट कंपनी ने डिक्लेयर करे। लेकिन जो कमर्शियल व्हीकल रहा था उसके नंबर्स थोड़ा वीक रहे और लगभग 10% डाउन नंबर दिखा। इसके अलावे जो पैसेंजर व्हीकल रहे उसने काफी बेहतर करा और 50,297 यूनिट कंपैरेटिवली 44,250 यूनिट के दिखे। इसके अलावे अगर इस स्टॉक को यहां भी देखें तो सिंपली समझ पाएंगे सेल्स लगभग 15% ईयर ऑन ईयर बेसिस पे FY24 में बढ़ते दिखा। उसके साथ ही जो पंच और नेक्सॉन है वो टोटल कंपनी के सेल्स का लगभग 64% सेल रहा। ये यहां देखेंगे नेक्सॉन और पंच जो है डोमिनेंट सेलिंग के अंदर दिख रहा है। यहां देखें तो वॉल्यूम 45 लाख के काफी नॉमिनल। मैंने पहले भी क्या कहा था, सबसे पहले एक बार मैं इसके वीकली टाइम फ्रेम के चार्ट को दिखाता हूं। यहां पहले सबसे वीकली देखो कि आखिर वीकली में टाटा मोटर्स क्या दिख रहा है। वीकली अगर आप देखते हैं तो क्या पाते हैं, वीकली में ट्रेंड जो है इस समय एक मेजर रेजिस्टेंस को फेस आउट कर रहा है। ऐसा नहीं है कि हम इसको वीक कह सकते हैं, क्योंकि वीकनेस के लिए मिनिमम ये लेवल जो हमने कहा 982 के लेवल का ब्रेकडाउन होना इंपॉर्टेंट है और ये रेजिस्टेंस है 1035 के ऊपर ब्रेकआउट दिखेगा। तो वीकली टाइम फ्रेम पे तो ट्रेंड अभी तक तो स्ट्रांग ही दिख रहा है क्योंकि प्रीवियस वीक के ऊपर की क्लोजिंग रही है। अब अगर डेली टाइम फ्रेम करें तो यहाँ हमारे व्यूज थोड़े क्लियर होते दिखेंगे और जो रेजिस्टेंस, एक्सपेक्टेड रेजिस्टेंस जोन है ये, और इसी रेजिस्टेंस जोन से सप्लाई होते दिखा। या तो इस लेवल को ब्रेकडाउन करने दें 982 अगर फ्रेश शॉर्ट करना चाहते हैं, ऑलरेडी शॉर्ट है तो 1035 के एसएल को ले सकते हैं, लॉन्ग जाना है तो इस लॉन्ग के लेवल को लें। तो मुझे लगता है इस समय नो ट्रेडिंग जोन है और बिल्कुल।